नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बेटा क्लास सेवन की worksheet 34 social science Hindi medium आप डिस्कस कर रहे हैं ईश्वर से अनुराग या प्रेम। नाथपंथी सिद्धि और योगी जो योग लोग थे, इनका स्थान और समय उत्तरी भारत बारहवीं शताब्दी के आसपास इन सभी को प्रसिद्धि मिली। उन्होंने साधारण तर्क वितर्क का सहारा लेकर रूढ़िवादी धर्म के कर्मकांडों, बनावटी पहलुओं तथा समाज व्यवस्था की क्या की थी आलोचना। उन्होंने संसार का परित्याग करने का समर्थन करा था कि संन्यास जो है वो हमें लेना चाहिए। उन्होंने इनके विचार से निराकार परम सत्य का चिंतन, मनन और उसके साथ एक हो जाने की अनुभूति ही मोक्ष का मार्ग है। उन्होंने योगासन, प्राणायाम, चिंतन मनन जैसी क्रियाओं के माध्यम से मन एवं शरीर को कठोर प्रशिक्षण देने पर बल दिया था। जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि कुछ योगी अग्नि के चारों तरफ बैठे हैं। उनके द्वारा की गई रूढ़िवादी धर्म की आलोचना ने भक्तिमय मार्ग के लिए आधार तय किया, जो आगे चलकर उत्तरी भारत में एक लोकप्रिय शक्ति भी बना था। अब ये तो नाथपंथी सिद्धि और योगियों की बात है। महाराष्ट्र के कुछ संत जो थे, जैसे कि ज्ञानेश्वर, नामदेव, एकनाम, तुकाराम, सुखाबाई, चोखमेला, जो पंढरपुर महाराष्ट्र में तेरहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के आसपास, सत्रहवीं शताब्दी के आसपास थे। उनके आराध्य भगवान विट्ठल थे। केंद्र विचार व्यक्तिगत देव ईश्वर जन मन के हृदय में विराजमान है, ऐसा उनका मानना था। स्थानीय भाषा में उन्होंने गीत लिखे थे। इन संत कवियों ने सभी प्रकार के कर्मकांडों के ढोंगों और जन्म पर आधारित सामाजिक अंतरों का विरोध किया। उन्होंने संन्यास के विचार को भी ठुकरा दिया और किसी भी अन्य व्यक्ति की तरह रोजी रोटी कमाते हुए परिवार के साथ रहने और विनम्रतापूर्वक सभी की सेवा करने के लिए जीवन बिताने को अधिक पसंद किया, जबकि नाथपंथी योगियों ने कहा था कि संन्यास लेना चाहिए। उन्होंने इस बात पर बल दिया कि असली भक्ति द्वारा दुखों को बांट लेना है। इससे एक मानवतावादी विचार का उद्भव हुआ, जन्म हुआ। जैसे कि सुप्रसिद्ध गुजराती संत नरसिंह मेहता ने कहा था, वैष्णव जब तो तेने कहिए पीर पराई जाने रे, कि सभी लोगों को जो वैष्णव जन हैं उनको अपना कहिए, बाकी सब पराए हैं। भगवान विट्ठल विष्णु का एक रूप, उनकी आराधना वारकरी संप्रदाय को जन्म दिया। उनकी आराधना ने जो पंढरपुर की वार्षिक तीर्थ यात्रा, जो महाराष्ट्र में एक स्थान है, उसकी जोर देता है। विट्ठल संप्रदाय का भक्ति के शक्तिशाली उत्पादन के रूप में उदय हुआ और यह काफ़ी लोकप्रिय भी हुआ। सखुबाई एक महिला थी। अब आपको ये पढ़ने के बेसिस पर बेटा एक गतिविधि करनी है कि योगासन और प्राणायाम करते हुए अपनी एक फ़ोटो भेजें व्हाट्सएप ग्रुप पर। तो ये आपको खुद ही करनी है बेटा, इसमें हम आपकी कोई मदद नहीं कर पाएंगे। आप आराम से बैठ जाइएगा और प्राणायाम करिएगा, आलोम विलोम या फिर कपालभाति, और उसकी एक फ़ोटो भेज सकते हैं अगर टीचर मंगवाता है तो। नाथपंथियों, सिद्धियों और योगियों के विश्वासों और आचार व्यवहारों का आपको वर्णन करना है। तो देखिए, सबसे पहले जो इनका विश्वास क्या था और आचार विचार क्या था। तो यहाँ से हमें ये ध्यान रखना है कि उन्होंने साधारण तर्क वितर्क का सहारा लिया और पहेलियों की आलोचना की। तो ये तो उनका विश्वास था कि इस तरीके की चीज़ें नहीं होनी चाहिए और उन्होंने उनका विचार संन्यास का समर्थन और निराकार के साथ एक होने का था और उन्होंने शरीर को कठोर परीक्षण प्रशिक्षण भी देने की बात कही थी। तो ये हमारा पहले सवाल का आंसर हो सकता है। दूसरा सवाल, महाराष्ट्र में भक्ति परंपरा का एक महत्वपूर्ण केंद्र कहाँ था? तो पंढरपुर, महाराष्ट्र। ये दूसरे सवाल का आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है बेटा, जाति के प्रति महाराष्ट्र के संतों का दृष्टिकोण क्या था? तो भाई उन्होंने विरोध किया था कि किसी भी जातिगत अंतर नहीं होना चाहिए। तो इन संतों ने सभी प्रकार के कर्मकांडों, ढोंगों और जन्म आधारित सामाजिक अंतरों का विरोध किया। तो यानी सबको वो क्या मानते थे? बराबर। चौथा सवाल है, महाराष्ट्र के कुछ महत्वपूर्ण संतों के नाम, तो ये नाम है। और इसी के साथ बेटा ये वर्कशीट समाप्त हो जाती है। ज्ञानेश्वर, नामदेव, एक नाम, तुकाराम, सुखुबाई। आप उम्मीद करता हूँ आपको वर्कशीट पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों तथा हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।